नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करते हैं कि भगवान महाबली हनुमान जी के आशीर्वाद से आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। दोस्तों आप सभी को बता दें कि कल सुबह सवा चार बजे से, जी हाँ दोस्तों, यह समय से आप सभी के जीवन काल में होने वाले हैं बहुत ही अच्छे बदलाव। जी हाँ दोस्तों, हम आप सभी को बता दें कि यह समय से महाबली हनुमान जी आपके ऊपर प्रसन्न होने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, दरअसल दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बता दें कि कल सुबह सवा चार बजे से जो मंगल ग्रह हैं उनका शुभ प्रभाव आप सभी की कुंडली पर देखने को मिल रहे हैं। दोस्तों ऐसा संकेत है कि आने वाले सात दिनों तक आप सभी के जीवन काल में इनका चमत्कार रहेगा। जी हाँ दोस्तों, हम आप सभी को बता दें कि दोस्तों आने वाले सात दिनों के अंदर आपको कहीं जाने अनजाने में ये तीन बड़ी गलतियां भूल कर भी नहीं करनी चाहिए। जी हाँ दोस्तों, इनसे आप सभी के जीवन काल में इतने बड़े लाभ के मौके आपको मिलेंगे, आपके पास आएंगे कि दोस्तों आप अपने आंखों पर यकीन नहीं करोगे। एक बात बता दें कि दोस्तों महाबली हनुमान जी एक सर्वश्रेष्ठ भक्त हैं और सर्वश्रेष्ठ ज्ञानी भी हैं। वह अपने भक्तों के ऊपर कभी भी आंच नहीं आने देती। जी हाँ दोस्तों, आप सभी को बता दें कि दोस्तों आने वाले सात दिनों तक आप सभी के जीवन काल में बहुत ही अच्छे बदलाव होंगे। जी हाँ दोस्तों, हम आप सभी को बता दें कि महाबली हनुमान जी ब्रह्मांड के सभी देवी देवताओं में से एक ऐसे देवता हैं जो कि अपने भक्त से बहुत ही ज्यादा प्रसन्न होते हैं। अगर एक बार भक्त के ऊपर नजर आ जाए तो दोस्तों उनके जीवन काल में आने वाली सभी संकट समस्याओं को वह क्षण भर में दूर कर देते हैं। जी हाँ दोस्तों, इसीलिए तो कहते हैं कि दोस्तों संकट मोचन जय हनुमान जी। जी हाँ दोस्तों, और यह समय भगवान श्री राम भी आपके ऊपर बहुत ही ज्यादा मेहरबान हो चुके हैं। यूं कहे तो दोस्तों आपके ऊपर भगवान श्री राम का आशीर्वाद आ चुका है, जो कि दोस्तों आपको एक संकेत भेजे हैं। यह संकेत क्या क्या है, कौन कौन सी खुशखबरियां हैं, सभी के बारे में आज के इस वीडियो में हम आप सभी को बताने वाले हैं। वो भी बहुत ही गहरी तरीके से ग्रह गोचर पर निर्मित आज के यह वीडियो भगवान श्री राम के लिए बहुत ही ज़्यादा वरदान है आप सभी के लिए। तो दोस्तों वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखिएगा। जी हाँ दोस्तों, भगवान श्री राम के लिए वीडियो को एक लाइक अवश्य करें और कमेंट बॉक्स में सच्चे मन से जय श्री राम जरूर लिख दें। भगवान श्री राम के आशीर्वाद से आपके सारे बिगड़े काम बन जाएंगे। और दोस्तों चैनल को भी आप सब्सक्राइब जरूर कर लें। भगवान श्री राम का आशीर्वाद आप सभी को प्राप्त होता रहेगा। जी हाँ दोस्तों, दोस्तों हम आप सभी को बता दें कि किसी को अभिमान होता है अपने वैभव के बल का, किसी को अभिमान होता है अपने पद के बल का, किसी को अभिमान होता है अपने धन का, और किसी को अभिमान होता है अपने सौंदर्य के बल का, तो किसी को अभिमान होता है अपने शरीर का, तथा किसी को अभिमान होता है अपने परिजनों के बल का।
लेकिन दोस्तों, हमारे श्री हनुमान जी महाराज को अभिमान है प्रभु श्री राम जी के दूत होने का। जी हाँ दोस्तों, इसके कहने का यह अर्थ है कि ईश्वर की भक्ति छोड़कर बाकी सभी चीज ईश्वर योग्य हैं, इसलिए हमें ईश्वर से शिक्षा श्री हनुमान जी से लेनी चाहिए। ये अभिमान हमें ईश्वर के स्वरूप होने का गर्व महसूस कराता है, न कि अहंकार। अगर मान ही करना है तो ईश्वर के सेवक होने का करो, जो इस संसार में हमेशा के लिए यादी अन्यथा है। अर्थात इसके प्रभाव से हम क्रोध, द्वेष, एशिया, मोह, अहंकार से दूर रहते हैं। जी हाँ दोस्तों, इसलिए हमें ईश्वर की भक्ति सेवा का अभिमान पर गर्व होना चाहिए, क्योंकि दोस्तों ईश्वर की भक्ति अनंत है और इस पवित्र सेवा में ही सब कुछ निहित है। क्योंकि आप जो चाहो वो वस्तु प्राप्त कर सकते हो या फिर वे वस्तु आपको प्राप्त हो सकती है, केवल किसी का बुरा छोड़कर। जय जय श्री राम, जय जय श्री राम, जय सीता मैया, हनुमान जी महाराज की जय। जी हाँ दोस्तों, तो दोस्तों यह ज्ञान अगर आपको अच्छा लगा हो तो दोस्तों वीडियो को एक लाइक अवश्य करें और इनके लिए कमेंट बॉक्स में लिख दें जय श्री राम, जय सीताराम। जी हाँ दोस्तों, आपकी सभी बिगड़े कार्य बन जाएंगे। तो आइए दोस्तों इसी के साथ बात करते हैं कि भगवान श्री राम जी ने आपके लिए कौन-कौन से संकेत भेजे हैं। आने वाले समय में आपके आने वाले 7 दिनों के अंदर आपको कौन-कौन सी बड़ी खुशखबरियां आपको मिलने वाले हैं और आपके कौन से कार्य भाग्यशाली होंगे और किन क्षेत्रों में आपको कार्य करने से लाभ की प्राप्ति होगी और भगवान श्री राम जी के आशीर्वाद से आपके घर के माहौल में, पारिवारिक जीवन में प्रत्येक क्षेत्र में क्या-क्या चमत्कार होंगे। तो दोस्तों अंत तक देखिएगा। तो आइए दोस्तों बात करते हैं पूरे विस्तार से। दोस्तों आप सभी को बता दें कि भगवान श्री राम का आशीर्वाद अब आपके साथ आ चुका है और आपके जीवन काल में अब ये बड़े बदलाव होकर रहेंगे। हम आप सभी को बता दें कि दोस्तों आने वाले 7 दिनों के अंदर भगवान श्री राम के आशीर्वाद से आप सभी का जो दिन होगा व्यस्तता से भरा रहेगा, क्योंकि दोस्तों यह समय आपको बहुत ही ज़्यादा लाभ मिलने वाले हैं और उन कार्यों में आप बहुत ही ज़्यादा व्यस्त रहेंगे। साथ ही साथ दोस्तों आपको बता दें कि भगवान श्री राम का गुणगान यह पूरे सप्ताह में आपको करना है। सामाजिक गतिविधियों में भी आपका यह समय बहुत ही ज़्यादा रुचि बढ़ने वाले हैं। बहुत ही बड़ी तरक्की यह समय आपको भगवान श्री राम के आशीर्वाद से मिलने वाले हैं। घर के नज़दीकी जो संबंधी हैं उनके आगमन से सुखनामा माहौल भी यह समय रहने वाला है, क्योंकि भगवान श्री राम का आशीर्वाद यह समय आप पर होंगे कि खुशखबरी आपके पूरे परिवार को खुश कर देंगे। जी हाँ दोस्तों। दोस्तों यह समय गृह स्थिति बहुत ही अच्छी है। कई तरह की जानकारी मिलेगी। दूसरों की अपेक्षा रखने की बजाय अपनी कार्य क्षमता और योग्यता पर ही अधिक विश्वास रखें। किसी खास व्यक्ति की समस्या को सुलझाने में आपका योगदान रहेगा। रुके हुए काम निपटाने के लिए समय बहुत ही अनुकूल है। साथ ही किसी सामाजिक संस्था में भी आपका योगदान रहेगा। घर का माहौल सुखद और शांतिपूर्ण भले रहेंगे। आप अपने व्यक्तिगत गतिविधियों पर बेहतरीन तरीके से ध्यान केंद्रित कर पाएंगे और उसमें आपको सफलता भी मिलेंगे।
दोस्तों, इन दिनों की शुरुआत किसी खुशखबरी से होगी, इसे लापरवाही अथवा आलस की वजह से किसी भी फोन कॉल को नजरअंदाज ना करें। आपको कोई महत्वपूर्ण सूचना मिल सकती है और आप ऊर्जा और आत्मविश्वास से भरपूर महसूस करेंगे। इनके साथ साथ अपने किसी महत्वपूर्ण कार्य को निपटाने के लिए समय बहुत ही अनुकूल है। प्रभावशाली लोगों के साथ मुलाकात के अवसर बनेंगे और भविष्य संबंधी योजनाओं पर भी विचार विमर्श होगा। संतान की किसी सफलता से परिवार में खुशी भरा माहौल रहेगा। दोस्तों, आज किसी कार्य के प्रति किए गए प्रयास के अनुकूल परिणाम मिलने वाले हैं, इसलिए मन लगाकर मेहनत करें। आपके अच्छे मैनेजमेंट की वजह से परिवार तथा व्यवसाय संबंधित गतिविधियों में उचित संतुलित बना रहेगा। रिश्तों में भी मधुरता आएगी। किसी अनुभवी व्यक्ति के सहयोग से चल रही किसी समस्या का समाधान मिलेगा। साथ ही आज अचानक कोई रुका हुआ कार्य पूरा हो सकता है। बच्चों के साथ कुछ समय व्यतीत करना तथा उनका मार्गदर्शन करना उनके आत्मविश्वास को और अधिक बढ़ाएगा। दोस्तों, भगवान श्री राम जी के आशीर्वाद से आपकी कोई समस्या हल होगी, जिससे चिंता मुक्त होकर आपको जीवन के कोई महत्वपूर्ण पहलुओं को समझने में भी मदद मिलेगी। साथ ही महत्वपूर्ण विषयों पर विचार विमर्श भी होगा। धार्मिक आध्यात्मिक गतिविधियों में भी कुछ समय जरूर दें, इससे आपको सफलता मिलेंगे। इनके साथ साथ दोस्तों, आपको इन दिनों में कुछ सावधानियां भी देखकर चलनी होगी। किसी भी नकारात्मक परिस्थिति में गुस्सा या आवेश में आना उचित नहीं है। शांति और धैर्य बनाए रखें। अनुभवी तथा वरिष्ठ लोगों के मार्गदर्शन और सलाह पर अवश्य अमल करें। अपनी मनोवृत्ति सकारात्मक बनाकर रखें। बिजनेस में इस समय भविष्य संबंधी गतिविधियों पर समय न लगाकर मौजूदा कामों पर ही ध्यान दें। कुछ रुकावटें आएगी, लेकिन चिंता न करें, समाधान भी मिल जाएगा। नौकरी पेशा लोगों को अपने काम में ज़्यादा ध्यान देने की जरूरत है। किसी मामूली से बात को लेकर पड़ोसियों से कहा सुनी हो सकती है। अपने गुस्से और वाणी पर काबू रखें। बच्चों की गतिविधियों पर नजर रखें तथा उनका मार्गदर्शन करें। कहीं पैसा उधार देने से परहेज करें। और दोस्तों, अपनी उपलब्धियों का दूसरों के सामने ज़्यादा दिखावा करना उचित नहीं है। इससे आपके विरोधियों के बीच जलन की भावना आ सकती है। साथ ही अपने व्यक्तिगत मामलों में किसी का हस्तक्षेप न होने दें। घर के किसी सदस्य को आपकी मदद की जरूरत पड़ सकती है। व्यवसाय में नया काम शुरू न करें, क्योंकि उचित जानकारी के अभाव में नुकसान हो सकता है। दोस्तों, नौकरी के लिए कोशिश कर रहे लोगों को खुशखबरी मिलने की संभावना है। कार्यक्षेत्र में आपको अपनी मेहनत के अनुरूप उचित परिणाम भी हासिल होंगे। युवाओं को करियर संबंधी उपलब्धि मिलने से सुकून मिलेगा। लव लाइफ के बारे में देखा जाए तो पति पत्नी आपसी संबंधों के बीच चल रहे तनाव का असर परिवार पर ना आने दें। आपस में ही बैठकर सुलझाने तो अच्छा होगा। दोस्तों, आपके स्वास्थ्य में त्वचा संबंधी एलर्जी हो सकती है। गरिष्ठ तथा भारी खान पान की वजह से गैस व कब्ज की शिकायत रहेगी, इसलिए इन पर ध्यान रखें। स्त्री वर्ग अपने स्वास्थ्य का विशेष ध्यान रखें। घुटनों व जोड़ों में दर्द रह सकता है। दोस्तों, आप बात करते हैं आपके उपाय के बारे में। दोस्तों, हनुमान जी को गुड़ और चने का भोग लगाएं। मंगलवार के दिन ब्रह्म मुहूर्त में उठकर एक वट वृक्ष के पत्ते पर लाल रंग के पेन से अपनी इच्छा लिखें और हनुमान जी के चरणों में अर्पित कर दें। इससे आपकी सभी मनोकामनाएं पूर्ण होंगे।
दोस्तों, अगर नौकरी की तलाश कर रहे हैं तो मंगलवार के दिन हनुमान जी को पान का बीड़ा चढ़ाएं। दोस्तों, बात करते हैं आपका भाग्यशाली रंग और भाग्यशाली अंक क्या है। दोस्तों, आपका भाग्यशाली रंग पीला है और भाग्यशाली अंक तीन है। दोस्तों, महावीर बजरंगबली का आशीर्वाद आप सभी को प्राप्त हो। सच्चे दिल से कमेंट बॉक्स में जय महावीर बजरंगबली जरूर लिखें और वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें।